नमस्कार दोस्तों। दोस्तों H D F C bank limited इसके क्वार्टर फोर के नंबर्स आ चुके हैं दोस्तों। इस एक वीडियो में एक क्विक एनालिसिस हम यहाँ पर चर्चा करेंगे दोस्तों। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो यहाँ पर डीपली हम चर्चा नहीं कर पाएंगे। कुछ दिनों के बाद जब इसके ऊपर मैं एक कंप्लीट एनालिसिस का वीडियो लेकर के आऊँगा तब बारीकी से हम इस पर चर्चा करेंगे, वरना आप एक क्विक एनालिसिस करते हैं। देखिए साथ में देखेंगे, सबसे पहले देखते हैं तो सबसे अच्छी चीज़ जो H D F C bank result की अब दिख रही है मुझे, करोड़ में भाई साहब नंबर दिए हुए हैं, तो ज़्यादा परेशानी हम लोग को होनी नहीं चाहिए। एक समय में ये बैंक लाख में नंबर देता था, जबकि इतने ज़्यादा इनके नंबर रहते थे, वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता था। दूसरी चीज़, हमें इस बार भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर ही हमको इसमें देखना है कि भाई एक साल पहले से कंपेयर हम कर नहीं सकते हैं, क्योंकि H D F C limited के नंबर्स थे नहीं, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमको यहाँ पे देखना है। सबसे पहले देखेंगे इंटरेस्ट अर्न्ड, ठीक है, इंटरेस्ट अर्न क्या रहा है इसमें आप देखेंगे 71,472 करोड़ रुपीस, जो पिछले क्वार्टर में 70,582 करोड़ था, ठीक है। यानी टोटल जो इंटरेस्ट अर्न हुआ है, क्योंकि भाई देखिए बैंक का जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो यही है, इंटरेस्ट देना और इंटरेस्ट लेना, ठीक है, यही ओवरऑल बेसिक इनका काम है कि भैया कर्जा देते हैं और कहीं और से कर्जा उठाते हैं, बस यही इनका total overall on a moral level इनका बिजनेस यही है। ग्रोथ एकदम नहीं है, फ्लैटेस्ट से नंबर है दोस्तों, ठीक है। इंटरेस्ट और डिस्काउंट ऑन एडवांसेस बिल आप देख लें, 58,144 करोड़ आया है, जो पिछले क्वार्टर में 56,772 करोड़ था, यहाँ पे कमी आई है। इनकम ऑन Investment से देखेंगे 11,597 करोड़ रही है, जो पिछले क्वार्टर में 12,215 करोड़ थी। यहाँ पर भी यानी इनकम ऑन Investments में भी कम देखने को मिल रहा है। Interest on balances with RBI, यानी जो आरबीआई के पास पैसे हैं उसको देखेंगे आप जो रखे हुए हैं, 459 करोड़ आया है, जो पिछले क्वार्टर में 376 करोड़ था। मतलब यहाँ से जो आरबीआई के पास पैसे इस बार लगता है बैंक ने ज़्यादा रखे हैं, तो इनको इंटरेस्ट ज़्यादा मिलता दिखाई दे रहा है। अदर्स देखेंगे 1270 करोड़ आया है, जो पिछले क्वार्टर में 1218 करोड़ था, यहाँ थोड़ा जंप है। अदर इनकम अगर आप देखेंगे कंपनी की तो 18,166 करोड़ आई है, जो पिछले क्वार्टर में 11,137 करोड़ है। यानी कि भाई साहब अदर इनकम में ना तमाम चीज़ें बचा ली हैं, वरना स्थिति ठीक दिख नहीं रही है पर्सनली स्पीकिंग, ठीक है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर नंबर मैं मानता हूँ कोई बहुत ज़्यादा समय रहता नहीं है, लेकिन इस बार नंबर आपके वाकई में अच्छे नहीं हैं, ग्रोथ आपको नहीं दिख रही है इसमें, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, HDFC Bank ने ऑलरेडी बहुत सारी जो निगेटिविटी है, जो इश्यूज है, वो अपने अंदर प्राइसिंग तो कर लिया है, ठीक है। तो स्टॉक को यहाँ से बहुत बड़ा क्रैश हो जाएगा ये मुझे नहीं लगता। लेकिन हाँ, on a fundamental level basis और आने वाले समय जो बैंक के नंबर आने वाले हैं उनसे पहले जब हम ये देखते हैं तो हमको समझ में आता है कि नहीं भाई, कुछ तो चीज़ें जो ग्रोथ में जो कमी है वो देखने को साफ मिल रही है, ठीक है। और टोटल इनकम आप देखेंगे सबको मिला करके तो बैंक का टोटल इनकम निकल के आता है 89,639 करोड़, जो पिछले क्वार्टर में eight, eighty one thousand seven hundred and nineteen crore rupees था दोस्तों, ठीक है। यानी आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि भाई कंपनी का जो जंप है यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है ओवरऑल टोटल इनकम में। अब बात कर लेते हैं क्या इंटरेस्ट कमाने के लिए खर्चा कितना किया है, तो आपको मैं दिखाता हूँ। आप देखें यहाँ पे वन सेकेंड, कंपनी ने इंटरेस्ट कमाने के लिए आप देखेंगे तो खर्चा इंटरेस्ट एक्सपेंडेड 42,395 करोड़ किया है, जो पिछले क्वार्टर में forty two thousand double triple one crore rupees था। लिटरली में फ्लैट नंबर्स हैं ये, लिटरली कोर ऑपरेशनल बेसिस में लिटरली फ्लैट नंबर्स हैं, ठीक है। अब ऑपरेटिंग एक्सपेंस देखेंगे तो ये 17,968 करोड़ रुपीस आया है, जो पिछले क्वार्टर में 15,961 करोड़ था। यानी आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंस में एक जंप देखने को मिल रहा है। और वो भी जो जंप आया है वो एम्प्लॉय कॉस्ट अगर आप देखेंगे ना 6,936 करोड़ है, जो पिछले क्वार्टर में मात्र 5,351 करोड़ थी। ये तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी बड़ा जंप है, ठीक है। तो एम्प्लॉय को जो खर्चा दिया जा रहा है इन्फ्लेशन के कारण वो भी आपको बढ़ता दिखाई दे रहा है। ऑपरेटिंग एक्सपेंस देखेंगे 11,032 करोड़ आया है, जो पिछले क्वार्टर में 10,609 करोड़ था, ठीक है। और जब आप तमाम चीज़ों को जोड़ते हैं टोटल एक्सपेंडिचर जिसमें प्रोविजन और कंटिजेंसी इंक्लूड नहीं है, तो 60,364 करोड़ है, जो पिछले क्वार्टर में 58,072 करोड़ थी। यानी यहाँ पर आपको जंप देखने को मिल रहा है, ठीक है। और अब operating profit before provision contingencies 29,274 crore है, जो पिछले क्वार्टर में 23,647 करोड़ रुपीस थी, ठीक है। बिफोर आप कह सकते हैं प्रोविजंस और कंटिजेंसीज। अब आते हैं प्रोविजन और, और अदर कंटिजेंसीज में 13,511 करोड़ की प्रोविजंस और कंटिजेंसीज। भाई साहब प्रोविजन आपकी इतने ज़्यादा कैसे बढ़ गए हैं, जो एक क्वार्टर पहले मात्र 4,216 करोड़ थे। अब देखिए यहाँ पे ये आ सकता है, कई जो चीज़ें कहती भाई आरबीआई की कुछ, अ, जो रेगुलेशन उनके कारण आ रहा है। फिर एक चीज़ चलती है कि जो ये आ रही है ना कमी, ये रिटेल में जो कमी आ रही है बिजनेस में, प्लस जो रिटेल का एनपीए बढ़ता चला जा रहा है उसका असर देखने को मिल रहा है। और देखिए ये है तो ह्यूमंगस जंप, लेकिन क्यों कारण हो रहा है ये हमको देखना पड़ेगा इनके नोट्स में।
But this is not a good sign. अगर मैं प्रोविजन में ज़्यादा ध्यान दूं भी नहीं, जो कि मुझे पर्सनली बताऊं तो एक बहुत ही बड़ा नेगेटिव दिख रहा है, उसके बावजूद भाई साहब ग्रोथ नहीं है बिल्कुल भी बैंक में, ठीक है। और जब हम नीचे चलते हैं और देखते हैं कि भाई total, total comprehensive net profit, one second, अगर हम देखते हैं कि net profit for the period आपका क्या आया है, तो भाई साहब ये 16,511 करोड़ आया है, जो पिछले क्वार्टर में 16,372 करोड़ था, ठीक है। यानी कि एक मार्जिनल सा आपको यहाँ पर जंप देखने को मिल रहा है दोस्तों, ठीक है, मार्जिनल सा जंप। और प्रॉफिट फ्रॉम ऑर्डिनरी एक्टिविटीज अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको बिफोर टैक्स की बात हो रही है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं क्या एनालिटिकल रेशियो क्या आया है, तो देखिए कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 18.39 से बढ़ करके 18.80 आ गई है, यानी आप कह सकते हैं कैपिटल के मामले में अभी भी चीज़ें थोड़ी ठीक है, नहीं कंपनी एक अच्छा खासा पैसा अभी भी रखी हुई है, ठीक है। और पिछले क्वार्टर से बढ़ना ये बात का दर्शा रहा है कि शायद, शायद अभी आप कह सकते हैं कि कोई भी बड़ा जंप आपको देखने को नहीं मिल सकता है किस चीज़ में, आप कह सकते हैं, अ, अ, फंड रेज करने के लिए। तो net profit for the period company का आया है कितना, 16,511, जो कि मार्जिनली बढ़ा है दोस्तों 16,372 करोड़। तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ ग्रोथ में कमी है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं क्या एनपीएस एमपीएस की, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन उससे पहले देखिए वन सेकेंड, आप देखिए यहाँ पे जो ईपीएस आई है ना, बेसिक ईपीएस देखते हैं, डाइल्यूटेड ईपीएस, आप देखें इक्कीस रुपये उनचास पैसे थी, जो इस बार बढ़ करके मात्र ट्वेंटी वन रुपये सिक्सटी सेवन पैसा, बिल्कुल फ्लैट है, फ्लैट नंबर्स। ग्रॉस एनपीए अगर आप देखेंगे कंपनी की, वन सेकेंड, अगर आप यहाँ पे ग्रॉस एनपीए देखते हैं एनपीएस, तो पहले 31,011 करोड़ था, जो अब थोड़ा सा स्लाइटली बढ़ करके आया है 31,173 करोड़ रुपीस, ठीक है। आपका जो नेट एनपीए टू एडवांसेस है 0.31% से बढ़ करके 0.33% हो गया है, ठीक है। आपका रिटर्न ऑन एसेट आरओई वो 0.49% के बराबर ही 0.49%। देखिए मैं बता रहा हूँ जो प्रॉब्लम है ना वो फ्लैटिश ही है यार, मतलब मुझे ग्रोथ नहीं दिख रही है चीज़ों में, ठीक है। और अगर मैं नीचे चलता हूँ और थोड़ा अगर चर्चा करते हैं कि भाई कंपनी ने किस तरह काम किया किसमें सेगमेंट वाइज, तो देखिए बहुत सारी चीज़ें तस्वीर यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी आपको। देखें ट्रेजरी तो वहाँ से 14,664 करोड़ से जंप होकर के 20,553 करोड़ का बिजनेस आया है। मतलब भाई साहब कोर बिजनेस में आपका जंप नहीं आया है, ये आपने जो पैसे रखे हुए ना उसका जंप आया है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि बैंकों में ग्रोथ की कमी साफ दिख रही है, ठीक है। रिटेल बैंकिंग 64,774 करोड़ था, वो बढ़ा ही नहीं है, फ्लैटिश रहा है 65,065 करोड़ रुपीस।
मतलब चीज़ें वाकई में जो एक रिटेल बैंकिंग है उसमें साफ साफ स्लो डाउन देखने को मिल रहा है। होलसेल बैंकिंग 49,743 करोड़ से घट करके 48,745 करोड़ हो गई है। और मुझे ऐसा लग रहा है भाई साहब आप में बिल्कुल भी, बिल्कुल भी आप कह सकते हैं कि आपको ग्रोथ नहीं देखने को मिल रही है। रिटेल बैंकिंग जहां आप 50, आप कह सकते हैं पहले 5,725 करोड़ कमाया था आपने, आप मात्र 426 करोड़ रुपए कमा रहे हो। इनकम जो आपकी निकल के आ रही है। आप होलसेल बैंकिंग से 9,876 करोड़ रुपए कमाए थे पिछले क्वार्टर में, अब आप मात्र 3751 करोड़ कमाए हैं। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है किसको अच्छा लग रहा है result, but for me it's a big no. ये वाकई में एक बहुत बहुत बड़ा झटका है और ये मुझे ऐसा लग रहा है बड़ा झटका अन्य बैंकिंग स्टॉक्स के लिए भी है, अन्य बैंकिंग नंबर्स के लिए भी है। और अगर, अगर ये प्रकार के नंबर सिर्फ HDFC Bank दिखा रहा है तो मैं आपसे ये कहूँगा things are not pretty good in HDFC Bank. Personally growth गायब है, रिटेल बैंकिंग से तमाम चीज़ें गायब है। तो हमको देखना ये पड़ेगा क्या मंडे को एक बड़ा क्रैश आ सकता है। ठीक है, पर्सनली ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गिर चुका है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये जो नंबर्स हैं ये बिल्कुल भी एंथुसियास्टिक नहीं है। अगर इसके बावजूद भी कोई बोल रहा है कि ये धूम धड़ाका वाला नंबर्स है, I don't think so. Marginally चीज़ें बढ़ रही हैं नंबर्स में, और वो भी ट्रेजरी और जो आरबीआई के पास पैसे बचे रखे हैं वही कारण है आरबीआई ने रिजल्ट बचा लिया है, वरना मुझे ये लगता है ग्रोथ गायब है। ठीक है, तो आप यहाँ तक जुड़े रहे। चैनल में पहली बार आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइएगा, वीडियो अच्छी लगती हो लाइक जरूर कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।